बीएनस रूपिंग यानि भरोसे की छत हाई, I'm Saurab मैं एक स्टील कंपनी का ओनर हूँ मेरी कंपनी का नाम VNS Roofing India Private Limited है मैं आज आप लोग के साथ एक छोटी सी जनी शेयर करना चाहता हूँ जो इस कंपनी को लगाने में और मेरे एक्सपीरियंस के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ मैं करीब स्टील में अपने फादर के साथ आठ साल से जुड़ा हूँ हम लोग हमारी कंपनी एक ये JSW स्टील की UP की पहले सर्विस सेंटर है जहां पर हम लोग किसी भी तरह का रूफिंग, क्लैडिंग, प्री इंजीरियर बिल्डिंग्स, कस्टमाइज सॉलूशन देते हैं हमारे सर्विस सेंटर की USP यह है कि हम 24 घंटे से 48 घंटे के अंदर आपकी कस्टमाइज नीट को पूरा कर सकते हैं हम अपने सर्विस सेंटर के बारे में आपको डीटेल में बताते हैं, जहां पर हम JSW स्टील से PPGI, PPGL कोईल्स खरीते हैं और उसको रोल फॉर्मिंग करते हैं रोल फॉर्मिंग आपको मैं लेमेन भाशा में बताऊं उसकी प्रोफाइलिंग करते हैं हम प्लेन कोईल खरीते हैं और उसको प्रोफाइल ट्रापजोडियल प्रोफाइल बनाते हैं जो कि आजकल चट के चाजन या घरों में शेट के उपर जनरेटर के उपर बहुत सारी यूज़ेज हैं इसके आजकल आप जितनी भी फैक्टरीज देखिए सारी आपकी स्टील की बनती हैं अगर आप मैं आपसे कहूँ दिल्ली या बॉंबे में मेट्रोज में तो घर भी स्टील के बनने लग गए हैं उसी सारी चीजों को देखते हुए हम लोग ने स्टील का सर्विस सेंटर लगाया है प्लस हम लोग ने यहां पर कटिंग और स्लेटिंग लाइन का भी इंस्टॉलेशन किया है जिसमें जैसे आज हमारे यहां जितने भी छोटे वरकर्स हैं ट्रक बॉड़ी वाले बकसा पेटी बनाते हैं डक्टिंग करते हैं कूलर का काम करते हैं यह सारे लोगों को एक स्टैंडर साइस की चदरें अभी तक उपलब्द होती थी बट हमने इ सकते हैं तो उनकी कॉस्टिंग भी काम आएगी अगर आप कोई स्टील इंडर्स्टी लगाना चाहते हैं तो मेरे को लगता है कि मेरा चोटा से एक्सपिरियंस आपके किसी काम हो सकता है हम लोग JSW Steel के UP के पहले ऑथराइज सर्विस सेंटर है जिसका नाम है जिसका कंसेप् JSW Explore Infinite Opportunities यह JSW Steel का एक ऐसा कंसेप्ट है जो कि JSW Steel बहुत ही चुनिंदा लोगों को देता है और हम UP के ऐसे पहले प्रिवलेजड हैं जो हमने JSW के साथ पार्टनर किया है इस सर्विस सेंटर का सबसे बड़ा मकसत यह है कि हम यहाँ पर कम टाइम में जल्दी से जल्दी एक्ट्री में शेड बनवाना है तो उसको गाजयबाद जाना पड़ता है या माराष्टा जाना पड़ता है या हैदरबाद जाना पड़ता है हमारा उद्देश यह है कि हम UP में और बनारस में रहके यह सारी चीज़ें यही पर प्रोवाइड कराएं इसी चीज़ को देख जी आई, सी आर, गैलवलूम के कोईल्स भी बंगाते हैं जिससे हम अगर कस्टमाइज ट्रक की बॉड़ी में जो स्टील हो सकता है यूज जो कूलर, बॉक्सेज और बहुत सारी एसी डक्टिंग आजकल बहुत पॉपुलर है जिसमें गैलवलूम शीट यूज होती है उसमें उसमें भी इन चन्दरों का यूज होता है लेकिन हम आपको य ही कस्टमाइज वे में दे सकते हैं और आप आजकल देखिए आजकल जितने भी घर है उसमें भी कितना स्टील यूज होने लग गया है तो मेरे को लगता है कि स्टील का पोटेंशल बहुत ज़ादा है ये स्टील इंडस्ट्री आज के दिन में बहुत अपकमिंग है और आज स्टील को देख स्टील कंस्ट्रक्शन और इंफ्रासेक्शर सेक्टर को देखते हुए नहीं हो एरपोर्ट है इनलेंड वाटरवेज तो बहुत सारे इंवेस्मेंट आ रहे हैं यूपी में मेरे को लगता ह कि बहुत बड़ा पोटेंशल है स्टील इंडस्ट्री के लिए यूपी आपको कुछ चीजों का ध्यान अकना पड़ेगा जैसे आज मैंने अपनी इंडस्ट्री लगाई है जहां पर हम लोग करीब करीब साड़े तीन से पांच हजार टन पर मंद का प्रोड़क्शन कर सकत है इसके लिए मिनिममम स्पेज जो रिक्वार्मेंट है वो करीब करीब चालिज से पचाज़ स्कॉर फिट की है जिसमें इसमें तीन तरीके की मशीन लगाई है एक तो रोल फॉर्मिंग मशीन लगाई है जिसको प्रोफाइलिंग लाइन कहते हैं दूसरी लगाई है तीसरी है slitting line जो की चदर कट सकती है उसको किसी भी विट में slit कर सकते हैं यह तीन लाइन हम लोग में लगाई है और मैं आपको बताना चाहूंगा कि यह मशीने इंडिया में भी बनती हैं आज के दिन में जब मैंने लगाई थी तब यह जपान और चाइन से ज्यादा हो र जो कि इंडिया की फाइनस मशीन यही से मशीन जब लगी है और जब पूरे सपोर्ट के साथ हमने मिलके मशीन लगाई है मैं आपको एक बताना चाहूंगा कि जैसे अगर मान लीजे आपको एक हजार टन का सर्विस सेंटर लगाना है तो उसके लिए आप मान के चलिए कि कम से कम मिनिममम सो लह से 20,000 स्क्वार फिट की लैंड की ज़रूत है और कम से कम 15,000 जिसमें 12 से 15,000 का एक शेड जरूत है क्योंकि यह जो मशीने हैं यह शेड में ही लग सकती है और जो इसमें फिनिश गूड होता है उसको आप बहाँ नहीं रख सकते है क्योंकि बरसात में औ बढ़ी लेते हैं तो मेरे को लगता अगर आप कोई स्टील इंडस्ट्री लगा रहे हैं भले ही हजा तन की लगा रहे हैं तो आपको मिनिममम हमको लगता है कि 40 से 50,000 स्क्वार फिट लैंड के लिए इन्वेस्मेंट करना चाहिए फर्स स्वेज में आप बले ही एक छोटा स्टील इन्वेस्मेंट से जिन्हों ने चालू किया था और आज एक नेशनल लेवल की इंडस्ट्रीज हैं और आज वो करीब करीब 50,000 या लाख टन पर मंथ बना रहे हैं जो कि हम लोग यहां पर यूबी में रहे कि यह सोचते हैं कि एक सपना है बट जब तक आप उस ची जो कि नए इंडस्ट्री के लिए 30-40% आता है जो कि बहुत अच्छा है तो मेरे को लगता है कि एक छोटी इंडस्ट्री भी स्टील में अगर आप एक और्गनाइस तरीके से प्रॉपर मार्केटिंग के साथ प्लान करें तो इसमें सबसे जादा ज़रूरी बात है कि आप म मटीरियल खरी दें और अच्छे देखे कस्टमर आज के धिने कोई एक घर का कस्टमर रहे जाहे कि जाते हैं आप आप घर के लिए कोई भी समान लेते हैं आप चाते हैं अच्छे साच्छा करिदे अब मैं आपको एक ब्रीफ में, अगर आप एक हजार टन की इंडस्ट्री स्टील का सर्विस सेंटर लगाना चाहते हैं, तो उसमें कितने कॉस्स फैक्टर्स हैं, वो बताना चाहूंगा, एक तो फिक्स कॉस्ट है, जैसे आपकी एक लैंड हो गई, जैसे फिक्स कॉस्ट तो अगर हजार स्कॉर फिट की लैंड है, और मान के चलिए आपकी पचास लाग रुपे की मोटा मोटी लैंड हो गई है, और इसमें रोल फॉर्मिंग लाइन लगानी पड़ेगी, आपको जो प्रोफाइलिंग लाइन होती है, वो आप मान के चलिए कि पचास से साथर ला पड़ेज लगाना पड़ेगा छोटा सा, क्रें की कॉस्ट मोटा मोटी आप मान के चलिए कि 15 से 20 लाग रुपे की है, और अगर आप इसमें और अच्छी क्वालिटी लगाना चाहेंगे, जो हमने क्रें लगाई है, हमने सारी ACC, सब VVFD ड्राइफ के साथ लगाई है, तो उसकी कॉस्स थोड़ी करीब मान के चलिए, पांच लाग रुपे जादा हो जाती है, और बाकी इसमें दो अपरेटर्स रिक्वाइड हैं, एक क्रें चलाएगा, दूसरा रूल फर्मिंग लाइन चलाता है, और अबाकी तीन साथ में जादा से यादा मैक्सिमम पांच या चलाएगा, और आपको एक आफिस एक बनाना पड़ेगा, जहां पर आप अपना एक ट्रेनिंग सेंटर बना सकते हैं, चोटा सा, क्योंकि फैबरिकेटर को बहुत एजुकेट करना पड़ेगा, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया, अभी यहां के फैबरिकेटर स्टील इंडरस्टी से बहुत सहमत नहीं है, और आज भी स्टील का कंजम्शन इसलिए इंडिया में बहुत काम है, तो हमने अपनी फैक्टरी में क्या किया है, एक करीब करीब 400 स्क्वार फिट का ट्रेडिंग सेंटर बनाया है, जहां पर हम मन्तली बेसिस पे, जियेज डबलु के सपोर्ट से उनके सपोर्ट से एक ट्रेनर को बुलाते हैं, जो एक पूरा ट्रेनिंग प्रोग्राम देते हैं कि शीट का चारजन कैसे करते हैं, राफ्टर, कॉलम, इसका इंस्टॉलेशन, कौन से एमेम का एंकर बोल्ट यूज़ करना है, बहुत सारी इसमें टेक्निकल च 500 स्कार फिट का कॉंफरेंस हैं, मीटिंग रूम बनाएंगे, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, वो है, मार्केटिंग, देखिए, आप जो प्रोजेक्ट बना रहे हैं, उसको एजुकेट करना है, प्लस उसको मार्केट करना है, क्योंकि मार्केट में और भी कॉंप इन लोगों से आपको रेगुलर कॉंटेक्ट बना के रखना हो क्योंकि बहुत सारी नहीं चीजे हैं, जो एक इंडिस्ट्री वाला नहीं जानता है, लेकिन इंजीनियर या इंस्टॉलर वो चीजे अपड़ेट पढ़के आते हैं, तो उनसे अगर आप उनसे अगर आप ट आपको रेजिस्टेशन्स और कम्प्लाइंस, स्टाचुचरी कम्प्लाइंस सारे करने पड़ेंगे, लेबर, पी एफ, एस आइसी, फैक्टरी जेक्ट, आपके जितने भी रेजिस्टेशन्स एक फैक्टरी को होते हैं, सर्विस्ट एक, सेंट्रल एक्साइज, एक आप मैन मताना चाहूंगा, इसके बहुत सारे कंसर्टेंस भी अविलेबल हैं, डेली बेज़ हैं, बॉम्बे बेज़ हैं, लेकिन जो कि हम लोग का ये JSW स्टील का सर्विस सेंटर है, तो हम लोग को JSW की पूरी प्लांट टीम ने और JSW की मार्केट टीम ने तीम ने कंसर्टेंसी हमको अलग से कोई भी कंसर्टेंट हायर करनी की ज़रूत नहीं पड़ी, आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं, आज के दिन में सारी चीजें गूगल पे अविलेबल हैं, कोई इस पे बहुत रोकेट साइंस वाली चीज नहीं है, थोड़े से क्यालकुलेशन्स हैं, जो कि आप खुद भी कर सकते हैं, बट एक कंसर्टेंट भी अगर हायर करने तो अच्छा है, बहुत सारी एजिंसी हैं, देखे मैं इस सजेशन देना चाहूंगा कि मैंने इंडिया में बहुत सारे फैक्टरीज को विजिट किया, बट जीएस ड़वू जैसी एग्रेसिव कंपनी और मेरे को लगता है, और बहुत सारी ऐसी कंपनी हैं, जैसे टाटा स्टील है, बट मेरे को लगता नहीं है कि किसी स्टील इंडिस्ट्री ने अभी कोई ऐसा कंसर्प लेके आया है, ये JSW का मेजर एम ये है कि अगर एक बड़ी इंडिस्ट्री जैसे JSW स्टील है, उनको छ चोटे कस्टमर्स का भी ध्यान रखें, इसी को सोचते वे बड़ी कंपनियों को आज नहीं तो कल मेरे को लगता है कि अगार आज टार्टर स्टील नहीं लेकर आ रहा है तो आज नहीं छे महने बाद साल भर बाद जरूर वो भी एक प्लान करेगा सर्विस सेंटर, तो मेरे को कि वक्त मिलेगा मैं आपको उसमें रिप्लाइ कर सकता हूँ, थैंक्यू वेरी मच्च